आज ही Doubtnut ऐप डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, Chemistry, PHYSICS और Biology डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सोल्यूशन पाओ। Download now.
तो इस क्वेश्चन में हमें दिया गया है कि एक कॉन्वेक्स लेंस है जिसका पावर जो है वो P है। अब इस लेंस को हम लॉन्गिट्यूडनली कट कर देते हैं प्रिंसिपल एक्सिस के अलॉन्ग टू इक्वल पार्ट्स में। तो जैसा कि हमें दिख रहा है, तो हमें पावर ऑफ कॉम्बिनेशन पूछा गया है कि अगर हमें अब पता है कि अगर इस कॉन्वेक्स लेंस का जो पावर है अगर P होगा तो अभी भी रेडियस ऑफ कर्वेचर जो है सेम है, रिफ्रैक्टिव इंडेक्स सेम है, तो फोकल लेंथ सेम होगा, यानी कि पावर भी जो जिस होगा वो सेम होगा, तो इसका भी पावर P होगा और इसका भी पावर P होगा। अब ये दोनों कांटेक्ट में अगर आ जाएंगे तो जो इफेक्टिव पावर हो जाएगा वो हो जाएगा P1 plus P2, ये हमारा फॉर्मूला है। तो अगर इसका भी पावर P है और दूसरे का भी पावर P है तो जो इफेक्टिव पावर हो जाएगा वो हो जाएगा हमारा 2P। इसी तरह हम फोकल लेंथ के केस में करते हैं कि अगर दो लेंस आपस में जोड़ दें तो जो फोकल लेंथ हो जाता है वो हो जाता है F one, one by F one plus one by F two is equal to one by F. तो वन बाई एफ वन ही हमारा पावर होता है, ये होता है पी वन और ये होता है हमारा पी टू और ये होता है हमारा पी। तो जो ओवरऑल पावर हो जाएगा वो होगा टू पी। ये हमारा आंसर है।
Class 6 से 12 से लेके NEET, IIT, JEE, mains और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut ऐप या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स 8400400400 पर।